Hello viewers, welcome back to tailoring class with Farhat. आज के वीडियो में हम आपको Tulip salwar की Cutting And stitching बताएंगे, जो कि बहुत ही इजी तरीके से ये हमारी Tulip salwar रेडी हो जाती है। Tulip salwar में हम यहाँ पर इस तरह की गोटापत्ती लेस को लगाएंगे। Salwar को रेडी करने के लिए हमने यहाँ पर 2 मीटर कपड़े का यूज़ किया है। कपड़े की लेंथ से हम कपड़े को 2 पार्ट्स में रख लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं, हमने पूरा ओपन करके कपड़े को रख लिया है। Salwar की जितनी हमें लेंथ लेनी है उतना यहाँ पर हम, आ, रख लेंगे। Salwar की लेंथ हम ले रहे हैं 38 इंच। 38 इंच पे मार्क करेंगे। अब फिर जितना भी हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा होगा उस कपड़े को हम यहाँ पर Cutting कर कर निकाल देंगे। कपड़े को हम एक कॉर्नर से पकड़ेंगे और इस तरह से फोल्ड कर देंगे। फिर फोल्ड करने के बाद हम यहाँ पर प्रेस से या ऐसे ही एक क्रीज़ बना लेंगे। अभी देखिए, ओपन करने के बाद हमारा एक मार्क दिख रहा है, उससे ही हम लेंगे। एक साइड में हम 6 इंच पे मार्क करेंगे, दूसरे साइड भी हम यहाँ पर 6 इंच पे मार्क करेंगे और इसके सेंटर पे भी मार्क कर लेंगे। अब एक साइड से हम अपने फैब्रिक को लेंगे, तो जो हमने दूसरा साइड 6 इंच तक लगाया है वहाँ तक के अपने फैब्रिक को लेके आएंगे। इस तरह से फोल्ड करेंगे। फिर दूसरे कॉर्नर से दूसरा पार्ट को पकड़ेंगे। अब जो हमारा यहाँ पर, अ, सेंटर आ रहा है, ये वाला मार्क जो किया था, इस वाले मार्क पर अपने फैब्रिक को फोल्ड कर कर रख देंगे। अब हमें Salwar की अपनी फिर से लेंथ लेनी है, जितनी भी रखनी है। तो हमने यहाँ पर 38 इंच लेंथ ली थी, पूरा 38 इंच पे मार्क कर लेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं, हमने ये मार्क कर दिया। अब हमें बेल्ट को रेडी करना है। बेल्ट हम यहाँ पर चा-, 4 इंच के लेंगे और 4 इंच पे ही नीचे की साइड पे मार्क कर देंगे और बाकी पार्ट को हम यहाँ पर Cutting कर लेंगे। पहले ऊपर से ये वाले पार्ट को Cutting करेंगे और फिर ये नीचे वाले पार्ट को भी Cutting कर देंगे। आसन अब हमें लेना है, तो पहले जितनी हमें बेल्ट रखनी है उतना इंची टेप ऊपर की साइड को निकाल लेंगे। फिर आसन वाला पार्ट लेंगे। यहाँ पर हम 12 इंच ले रहे हैं, 12 इंच पे मार्क कर लिया। फिर ये हमने 2.5 इंच लिया, 2.5 इंच अंदर की साइड को आएंगे और इस तरह से ये पूरे मार्क को ड्रॉ कर लेंगे और इसमें हल्का सा राउंड शेप देंगे। बाकी पार्ट को हम यहाँ पर Cutting कर कर निकाल देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमारा ये आसन Cutting हो जाएगा।
Salwar की Cutting होने के बाद इस तरह का शेप आएगा। तो पहले हम लोग यहाँ पर लेस को लगा लेंगे पूरे पार्ट में। ये इस तरह से लेस को लगाना है। पहले दोनों पार्ट में हम यहाँ पर लेस को लगाएंगे, फिर उसके बाद ये जो हमारा आसन वाला पार्ट है यहाँ पर सिलाई लगा के दोनों पार्ट को जॉइन कर लेंगे। बेल्ट की यहाँ पर मार्किंग हमने कर ली है। तो बेल्ट की लेंथ हमने ली है 6.5 इंच और इसकी विड्थ ली है टू पार्ट में टू ट्वेंटी टू इंच और बाकी ये वाला पार्ट जो एक्स्ट्रा है इसको Cutting कर देंगे। दोनों साइड से सिलाई लगाकर फिर ऊपर नीचे वाले पार्ट को फोल्ड कर कर हमारी फोर इंच की बेल्ट रेडी हो जाएगी। अब यहाँ पर लेस हमें लगाना है तो लेस कैसे लगाएंगे, जो कपड़े का हमारा उल्टा पार्ट होगा उस तरफ से लेस को लगाना स्टार्ट करेंगे। बिल्कुल कॉर्नर से इसे रखना है और लेस को हमें सीधा रखना है। पूरे पार्ट में यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे पहले और फिर उसके बाद अपने ये वाला पार्ट जो होगा इसको इस तरह से उल्टे साइड लाएंगे और फिर ये लेस को इस तरह से फोल्ड करेंगे। जैसे मैं दिखा रही हूँ सेम आपको इस तरह से इसे फोल्ड करना है। फिर ऊपर से एक सिलाई और लगा देंगे। इसी तरह से हम दोनों पार्ट में लेस लगाएंगे जैसे दिखा रहे हैं। जब ये वाला पार्ट हमारा रेडी हो जाएगा फिर ये एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है उसको अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे और लेस हमारी बाहर की साइड को आ जाएगी। बस इस तरह से ही अब इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे तो ये वाला कपड़ा अंदर की साइड को हो जाएगा और लेस इस तरह से लग जाएगी। अब यहाँ पर हमने आसन वाले पार्ट को भी ज्वाइन कर लिया है और लेस को भी लगा लिया है। अब हमें अपने फैब्रिक को कुछ इस तरह से पहले पकड़ना है, छोटे वाले पार्ट को दोनों को लेना है और आसन आसन में हम दोनों को जब मिलाएंगे इस तरह से हमें ये रखना है। जहाँ पर हमने मार्क किया था छोटे वाले पार्ट वहाँ तक के हमें रखने हैं और ये वाला पार्ट जो है ऊपर की साइड को हमें रख देना है। तो ये देखिए Salwar का शेप कुछ इस तरह से आएगा। तो बाकी रफ Stitching करके हमने दोनों पार्ट को ऊपर से जॉइन कर दिया है। अब नीचे से हमें जितना भी पहुंचा ओपन रखना है उतना ले लेंगे। हम यहाँ पर सिक्स इंच ले रहे हैं तो सिक्स इंच तक के हम यहाँ पर ओपन रखेंगे। फिर उसके बाद हम सिलाई लगाएंगे। जो हमें अंदर वाला पार्ट है उसमें हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर हम पिन की मदद से पहले इसे जॉइन कर लेंगे, फिर इसके ऊपर से हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे।
इस तरह से दोनों पहुँचों पे हमने सिलाई लगा ली है और फिर उसके बाद हम अपनी पिन को निकाल देंगे। यहाँ पर लेस के बाद से हम अपनी प्लेट को डालेंगे। तो ऐसे इस तरह से थ्री थ्री इंच पे मार्क कर लेना है। जितनी भी प्लेट हमारी आ, आ रही होंगी उतनी प्लेट्स को हम यहाँ पर डाल लेंगे। जितनी भी हमारा बेल्ट का पार्ट होगा उसी के बराबर हमारे यहाँ पर प्लेट रेडी होंगी। तो पहले फैब्रिक को आपको इस तरह से फोल्ड करना है जित जहाँ पर मार्क किया है। फिर उसके बाद अपनी प्लेट को रेडी करना है। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। बेल आइकन भी प्रेस करिएगा ताकि इसी तरह की वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाए और आप लोग देख सकें। यहाँ पर हमने फ्रंट में प्लेटें डाल ली हैं, बाकी प्लेटें हम बैक साइड में डालेंगे। जैसे जितनी प्लेट हमने बड़ी फ्रंट में डाली है उतनी ही प्लेट हम यहाँ पर बैक में भी डालेंगे। तो इसलिए थ्री थ्री इंच पे मार्क करेंगे, फिर इस तरह से बाकी प्लेट भी डाल लेंगे। यहाँ पर इतनी प्लेटें डाल के पर चेक कर लेंगे कि हमारा ये साइज़ पूरा आ रहा है। देखिए बेल्ट हमने बाईस इंच की Cutting करी है तो उतना ही पार्ट हमारा यहाँ पर प्लेटें डालने के बाद आ गया। तो अब हम यहाँ पर रफ Stitching कर लेंगे इस वाले पार्ट में जहाँ पर प्लेटें डाली हैं। यहाँ पर देखिए ये हमारी प्लेटें हैं इस तरह से। अब हमारा जो आसन वाला पार्ट है वहाँ से और ये बेल्ट का जो हमारा जहाँ पर जॉइंट है दोनों जॉइंट को आपस में मिला लेंगे और यहाँ पर से सिलाई लगाएंगे और बेल्ट और Salwar वाले पार्ट को, कुंदे वाले पार्ट को जॉइंट कर लेंगे। बस सिंपल से इसी तरह से पूरे पार्ट में अपनी बेल्ट को लगा लेनी है। ये हमारा बैक का आसन है, ये वाली सिलाई जा रही है, ठीक है, और ये बेल्ट की सिलाई है। तो दोनों सिलाइयों को आपस में इस तरह से बैक में भी मिलाना है और फिर बेल्ट को जॉइंट करना है। ये देखिए इस तरह से हमारी बेल्ट लग गई, इस तरह से जॉइंट हो गई है। अब हम अपने नेफे वाले पार्ट को फोल्ड करेंगे जहाँ पर मार्क किया था, और इस वाले पार्ट को फोल्ड करते हुए पूरे पार्ट में सिलाई लगा लेंगे। इलास्टिक हम यहाँ पर ले रहे हैं, जितनी भी हमारी वेस्ट होगी उसमें से हम यहाँ पर फाइव इंच माइनस करके इलास्टिक को लेंगे। तो इलास्टिक को हमने यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स इंच ले ली है। नेफे वाले पार्ट में हमने कुछ पार्ट ओपन रखा है, उसी से ही हम यहाँ पर अपनी इलास्टिक को इसमें डाल देंगे। इलास्टिक वाले पार्ट को इस तरह से जॉइन करके फिर पूरे पार्ट में हमें यहाँ पर बेल्ट वाले में इसे अंदर कर देनी है। अब ये जो हमारा ओपन वाला पार्ट है इसमें हम सिलाई लगा देंगे पहले।
अब ऊपर से हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, इलास्टिक को खींचते हुए ये वाली सिलाइयाँ लगानी है। पहले एक साइड में सिलाई लगाएंगे, फिर थोड़ा गैप देते हुए दूसरे पार्ट में सिलाई लगाएंगे। इस तरह से हमारी बेल्ट रेडी हो जाएगी। ये हमारी Salwar रेडी हो गई।